तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के मोबाइल में आपने देखा होगा अब नोटिफिकेशन पे एडवर्टाइजमेंट आना चालू हो गई हैं, पहले से ही आ रही हैं, बट मैं आपको आज बताने वाला हूँ कैसे आप उन एडवर्टाइजमेंट को रिमूव करेंगे या आप बोल सकते हैं कैसे उसको डिसेबल करेंगे ताकि आपके मोबाइल पे कोई भी एडवर्टाइजमेंट की नोटिफिकेशन नहीं आए। आपको मैं आके दिखाऊंगा भी कैसी नोटिफिकेशन आती है एडवर्टाइजमेंट की और कैसे आप उसको रिमूव रिमूव कर पाएंगे या डिसेबल कर पाएंगे अपने मोबाइल में। ये सैमसंग के हर मोबाइल में आना चालू हो गई जिसमें वन you आई होता है, उनमें हर मोबाइल में ये एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन के थ्रू आती है। आपने देखा भी होगा बट आपने किसी ने इग्नोर भी कर दिया हो, बात अलग है। बाकी जिनको पता है कि एडवर्टाइजमेंट आती है और उनको कैसे रिमूव करें या कैसे डिसेबल करें, तो आज वो बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको एडवर्टाइजमेंट आप नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे, आप देख रहे हैं ये इतनी सारी एडवर्टाइजमेंट मेरे पास आ चुकी हैं। अभी तो एडवर्टाइजमेंट तीन तरह के, तीन जगह से आपके पास आती है सैमसंग के मोबाइल में। तो मैं तीनों जगह से बताऊंगा आपको कैसे उसको रिमूव करना है। तो आपको जाना है सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, अपनी जो प्रोफाइल आपकी जो सैमसंग की आपकी आईडी बनी होगी उस पर जाना है आपको। यहाँ पर यहाँ जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर प्राइवेसी वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। इस प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ यहाँ जाना है सेकंड वाले ऑप्शन पे कस्टमाइजेशन सर्विस पे। वहाँ जाने के बाद आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है, आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइज एड एंड डायरेक्ट। आपको मार्केटिंग शेयर your marketing करके सबसे नीचे वाला ऑप्शन जो मिल रहा है ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है, आपको उस कर देना है इसको ऑफ। तो सबसे पहला जो सेटिंग है यहाँ से हो गया। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग में ही। यहाँ सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। यहाँ प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, यहाँ देखेंगे आपको मिल रहा है रिसीव मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन, आपको इसको भी यहाँ से ऑफ कर देना है। तो इससे भी आपको एडवर्टाइजमेंट आती है। तो ये तो हो गया सेटिंग के थ्रू। अब आपको जाना है अपने गैलेक्सी स्टोर में, क्योंकि गैलेक्सी स्टोर के थ्रू भी आपको यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आती है। तो गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट में। थ्री डॉट में जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना होगा यहाँ पर ये लिखा हुआ है गेट, ये जो आपने देखा होगा सेटिंग में जाने के बाद आप देख रहे हैं ये मार्केट चॉइस करके जो ऑप्शन लिख रहा है उसके नीचे लिखा भी हुआ है get info about special offer and promotion from the Galaxy store, आपको उसको कर देना है ऑफ। तो यहाँ से भी आपको एडवर्टाइजमेंट आना बंद हो जाएगी। और एक लास्ट जगह से और आती है जिसके लिए आपको जाना होगा अपने सैमसंग के सैमसंग के मेंबर वाले पेज पे। ये अगर आपने अभी तक फर्स्ट टाइम खोलेंगे तो ये आपको अपडेट करने को बोलेगा इस ऐप को, तो इस ऐप को आपको कर लेना है अपडेट। अपडेट करने के बाद आपको जाना है वापस थ्री अपने उसकी सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी आपको दिख रहा है मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन, आपको कर देना है इसको भी ऑफ। तो आपको ये चारों जगह से ऑफ कर देंगे तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी अब एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। Thank you दोस्तों।